नमस्कार, स्वागत सभी का पुनः एक और वीडियो में। आज का वीडियो किसी यूनिवर्सिटी के एडमिशन को लेकर नहीं है, ना ही किसी यूनिवर्सिटी में होने वाली प्रवेश परीक्षा को लेकर है। आज का वीडियो एक ऐसे विश्वविद्यालय के विषय में है जहां होने जा रही हैं प्रवेश परीक्षाएं नहीं बल्कि परीक्षाएं, यानी कि अंतिम सेमेस्टर की या अंतिम वर्ष की जो परीक्षाएं होती हैं उसके विषय में सूचना। तीन आई हैं सूचनाएं और तीन नोटिफिकेशन और यूनिवर्सिटी में होने वाले बहुत प्रकार के एग्जामिनेशन की सूचना आपको दी जाएगी इस वीडियो में। यूनिवर्सिटी का नाम है ए, बहुत दिनों से चर्चा में है, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ वाराणसी, उत्तर प्रदेश। महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ वाराणसी में जो स्थित है उत्तर प्रदेश में, उसकी करेंगे बातचीत, जहां होने जा रही हैं परीक्षाएं अंतिम सेमेस्टर की या अंतिम वर्ष की, जिसकी तारीख है पंद्रह जुलाई से। ठीक है, तो बात करेंगे पूरी तिथियों की और बात करेंगे उन तीन नोटिफिकेशन की जो परीक्षा से पूर्व आपको पढ़ने और जानने बेहद ज़रूरी हैं। यदि आप भी काशी विद्यापीठ में यू जी के, पी जी के, बी ए के, एल एल बी के, बी एल एड के, एम बी ए के, बी सी ए के और B P Ed, M P Ed, M Ed और आर्कोलॉजी, बी एस सी, B com, इन सभी की में से कोई ना कोई परीक्षा देने वाले हैं अंतिम सेमेस्टर की या पहले सेमेस्टर की या दूसरे सेमेस्टर की, क्योंकि कोविड की वजह से प्रमोट करने की प्रणाली यहाँ पर भी लागू है। वीडियो शुरू हो चुका है, ठीक है, प्रमोट शुरू प्रमोशन की प्रणाली यहाँ भी लागू है और आपको एक नोटिस पढ़ना होगा सोलह जून दो हज़ार इक्कीस का। सोलह जून दो हज़ार इक्कीस का नोटिफिकेशन पढ़ना पड़ेगा और उस नोटिफिकेशन को डिस्कस करेंगे बाद में। पहले आपसे डिस्कस करता हूँ दो जुलाई का नोटिफिकेशन। दो जुलाई के नोटिफिकेशन में प्रवेश परीक्षा के प्रारूप यानी कि पैटर्न में थोड़ा सा बदलाव किया गया है और यह बदलाव बीस और इक्कीस के इसी पर इसी परीक्षाओं के लिए लागू होगा, आगे के लिए लागू नहीं होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। क्या है नया बदलाव, सुन लीजिए। पंद्रह जुलाई से आपकी परीक्षाएं होने वाली हैं, ठीक है, सभी की सभी सेमेस्टर की जो भी मैं आपको बताऊंगा अभी उसकी परीक्षाएं होने वाली हैं। ध्यान से चीज़ों को नोट कर लीजिएगा और सभी डेट शीट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे और वेबसाइट पर भी आपको मिल जाएंगे। सबसे पहली चीज़ जो बदलाव किया गया है, जो परीक्षा होती थी तीन घंटे की, उसका समय पचास परसेंट रिड्यूस कर दिया गया है। तो अब आपकी परीक्षाएं होंगी डेढ़ डेढ़ घंटे की, यानी कि नब्बे मिनट की। इस बात का ध्यान रखिएगा। और उसके अलावा शब्दों के जो जो उत्तर लिखते हैं आप, सवालों के जो उत्तर लिखेंगे उसके लिए भी शब्दों की सीमा निर्धारित कर दी गई है। ठीक है, शब्दों की सीमा निर्धारित कर दी गई है। एक सौ पचास से लेकर तीन सौ पचास शब्दों तक में आपको अपने सवालों के जवाब लिखने होंगे। ठीक है, यानी कि डेढ़ सौ शब्द वाले भी आपके सवाल होंगे और साढ़े तीन सौ शब्दों वाले भी आपके सवाल होंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। और लघु उत्तरीय है, दीर्घ लघु उत्तरीय है, ये सभी प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, ऑप्शनल जरूर होंगे प्रश्न। मान लीजिए किसी परीक्षा में पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं जिनके जवाब आपको लिखने हैं, साढ़े तीन सौ शब्दों में। तो याद रखिएगा, पांचों सवाल नहीं करने होंगे, आपको तीन या दो सवाल करने होंगे। इंस्ट्रक्शन को ध्यान से, नियम निर्देश को पढ़ लीजिएगा पेपर, पेपर को देते वक्त में। यह कहता है दो जुलाई का नोटिफिकेशन, इस नोटिफिकेशन का लिंक भी आपको दे दिया जाएगा। अब चलते हैं महत्वपूर्ण सोलह जून के नोटिफिकेशन पे। सोलह जून का नोटिफिकेशन कहता है कि लगभग एक महीने आपकी परीक्षाएं चलेंगी, अलग अलग कोर्सेज की अलग अलग चलेंगी, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जो परीक्षाएं होंगी वह सी बी टी मोड पर नहीं होंगी, ओ एम आर मोड पर होंगी। सी बी टी मोड पर नहीं होंगी, ओ एम आर मोड पर होंगी। इसका मतलब क्या होता है, आपकी परीक्षाएं कंप्यूटर बेस्ड नहीं होंगी, आपको जाना होगा परीक्षा सेंटर पर, विश्वविद्यालय में, और उसके रीजनल सेंटर जो भी बनाए गए होंगे वहां आपको मिलेंगे आपके क्वेश्चन और उसकी मिलेगी आंसर शीट। सवाल को पढ़ के ओ एम आर शीट में आपको गोले लगाने हैं, डॉट डॉट गोले होते हैं पिंक कलर के, वे लगाने हैं, उस पर आपकी परीक्षाएं ली जाएंगी, ठीक है। इसके अलावा कुछ सवालों के जवाब आपको लिखित में भी देने होंगे, रिटर्न में देने होंगे, ठीक है। उसके लिए भी आपको विश्वविद्यालय से ही शीट मिलेगी, आंसर शीट मिलेगी, इस बात का भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके अंदर नोटिफिकेशन में कुछ पॉइंट्स मैं आपके लिए पढ़ देता हूं जो आपको जानना बेहद ज़रूरी है, खासकर पॉइंट नंबर पाँच को सुनिए आप। पॉइंट नंबर पाँच कहता है स्नातक द्वितीय वर्ष और तृतीय वर्ष के छात्रों की परीक्षाएं होंगी, यानी कि U G second year, U G third year की परीक्षाएं होंगी, सौ परसेंट होंगी। इसके अलावा जो पाठ्यक्रम चार वर्षों का है, जो पाठ्यक्रम चार वर्षों का है उनके दूसरे और चौथे वर्ष की परीक्षाएं भी होंगी। जो पाठ्यक्रम चार वर्ष का है उसकी सेकंड और फोर्थ ईयर की परीक्षाएं होंगी, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जो पाठ्यक्रम तीन वर्षों का है उसकी भी दूसरे और तृतीय वर्ष की परीक्षाएं होंगी। पॉइंट नंबर पाँच, इसको ध्यान से समझ लीजिए। एक और इसमें बात कही गई है खासकर पॉइंट नंबर छः में। पॉइंट नंबर छः कहता है कि स्नातक प्रथम वर्ष के छात्रों को द्वितीय वर्ष में पदोन्नत किया जाएगा, यानी कि प्रमोट किया जाएगा। वर्ष दो हज़ार बाईस में होने वाले उनके दूसरे वर्ष की परीक्षा के अंकों के आधार पर उनके प्रथम वर्ष का परीक्षा एवं अंक निर्धारण किया जाएगा, ये कहा गया है। एक और बात कही गई है पॉइंट नंबर आठ में। पॉइंट नंबर एट कहता है सोलह जून का नोटिफिकेशन, यू जी या पी जी, यू जी एवं पी जी के फर्स्ट सेमेस्टर और लास्ट सेमेस्टर के सभी प्रश्न पत्रों की परीक्षाएं होंगी। याद रखिएगा, यू जी और पी जी के प्रथम सेमेस्टर और अंतिम सेमेस्टर के सभी प्रश्न पत्रों की परीक्षाएं होंगी। और ब्रैकेट में कुछ कोर्स के नाम लिखे हैं, B Com, B A mass communication, B Com, B A mass communication और ऑनर्स कोर्स को छोड़कर इन तीन कोर्स की परीक्षाएं होंगी या नहीं होंगी, लेकिन इनको छोड़ा गया है, ऐसा कहा गया है। और आगे कहा गया है पॉइंट नंबर आठ में कि यू जी और पी जी के फर्स्ट सेमेस्टर के अंक के आधार पर, यूजी और पीजी के फर्स्ट सेमेस्टर के अंक के आधार पर सेकंड सेमेस्टर के अंकों का निर्धारण करते हुए प्रमोट किया जाएगा। उसके उपरांत यानी कि उसके बाद तृतीय सेमेस्टर में प्रवेश दे दिया जाएगा। इस पॉइंट को ध्यान से समझिए, पॉइंट नंबर आठ को, इस बात का ध्यान रखिएगा। एक और बात कही गई है पॉइंट नंबर दस में। पॉइंट नंबर दस में बात कही गई और ये बात है लॉ के बच्चों के लिए विशेष रूप से। लॉ की परीक्षाएं होंगी, सौ परसेंट होंगी लॉ की परीक्षाएं होंगी। विधि की यानी कि विधि यानी कि लॉ, विधि की परीक्षा भी अन्य पाठ्यक्रमों की भांति ही होंगी जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा दिए गए दिशा निर्देशों के निर्देशों के अनुसार आयोजित की जाएंगी। ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो वीडियो ज़्यादा ना लंबा करते हुए बाकी बातों को आप पढ़ लीजिएगा और डेट शीट की मैं मोटा मोटा चर्चा कर लूँ। ठीक है, जो खासकर पीजी के बच्चे हैं, स्नातक उत्तर के बच्चे हैं, उनकी परीक्षाएं अट्ठाईस जुलाई से प्रारंभ होंगी और छह अगस्त तक चलेंगी। अट्ठाईस जुलाई से प्रारंभ होंगी, छह अगस्त तक चलेंगी। ठीक है, ये कुछ सब्जेक्ट की। उसके अलावा फिर स्नातकोत्तर अंतिम सेमेस्टर की जो मैंने आपको बताई अट्ठाईस जुलाई से लेकर छह अगस्त के बीच में, ये पीजी के फर्स्ट सेमेस्टर की परीक्षाओं का डेट है और टाइमिंग है दोपहर बारह से लेकर डेढ़ बजे तक का। डेट शीट आप देख लीजिएगा, मैं लगा दूंगा प्रिंट आउट का लिंक नीचे, और कुछ दिशा निर्देश उसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा। स्नातकोत्तर के अंतिम सेमेस्टर यानी कि पीजी के लास्ट सेमेस्टर के बच्चे, खासकर आप ध्यान दें, उनकी परीक्षाओं का समय वही है बारह से लेकर साढ़े बारह के डेढ़ बजे के बीच में, और पंद्रह जुलाई से आपकी परीक्षाएं स्टार्ट होंगी, इस बात का ध्यान रखिएगा। और आपकी परीक्षाओं का जो लास्ट है वह है तीस जुलाई, पंद्रह से लेकर तीस जुलाई के बीच में अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं होंगी। उसके बाद आता है यूजी। यूजी में B A, B Com, B S C, B music तृतीय सेमेस्टर एवं बीएफए, बीएससी कृषि और के चतुर्थ सेमेस्टर के बच्चों की परीक्षाएं एग्जामिनेशन पंद्रह जुलाई से प्रारंभ होंगे और ये काफ़ी लंबे चलेंगे, लगभग लगभग अगस्त के महीने तक चलेंगे, दस अगस्त तक, इस बात का ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो डेट शीट ये भी देख लीजिएगा। और उसके अलावा B B A, B C A, L L B, B A, L L B, B Ed, B P Ed, M P Ed, B S C agriculture, B Com honours, इनकी भी पर, इनकी भी परीक्षाएं सुबह आठ बजे से साढ़े नौ के बीच में होंगी। पंद्रह जुलाई से परीक्षाएं स्टार्ट होंगी, सात अगस्त तक चलेंगी और प्रत्येक डेट शीट के नीचे चार पांच दिशा निर्देश दिए गए हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। और एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग दिशा निर्देश है, पढ़ देता हूँ, मुझे पढ़कर हंसी आई थी, आपको सुनकर हंसी आएगी। ये नोटिस का मैं लिंक दे दूंगा, खासकर जो टेक्निकल सब्जेक्ट हैं, लॉ के सब्जेक्ट हैं, बी सी ए के कोर्स हैं, उसमें एक नियम दिया हुआ है। पॉइंट नंबर दो, उसमें कहा गया है परीक्षा भवन में भवन में मोबाइल लाना मानना है, अमान्य। एक और बात कही है, मोबाइल फोन, अस्त्र शस्त्र या किसी प्रकार के अनुचित साधन का प्रयोग वर्जित है। आप समझिए अस्त्र शस्त्र क्या होता है, इससे मतलब तो यही निकलता है कि बच्चे अस्त्र शस्त्र लेकर भी परीक्षाओं में आते हैं। अब सही गलत तो वहीं के बच्चे, वहीं के विद्यार्थी शोधार्थी बता पाएंगे, लेकिन ये बात कही गई है। और परीक्षाएं में यदि कोई विद्यार्थी नहीं पहुंच पाता, ये एडिशनल है, नोट में है कि किसी भी परीक्षा में यदि कोई विद्यार्थी समय से नहीं पहुंच पाता है, पंद्रह मिनट का उसको एक्सटेंशन, वो, वो टाइम पीरियड उसका वेट किया जाएगा, उसके बाद उसको एंट्री नहीं मिलेगी। उसके अलावा यदि कोई लड़का कोई लड़की परीक्षा नहीं देना चाहता है या परीक्षा छूट जाती है, उस कंडीशन में विश्वविद्यालय दोबारा आपकी परीक्षाएं नहीं लेगा। फिर से सुन लीजिए, यदि कोई विद्यार्थी लड़का या लड़की यूजी का, पीजी का, फर्स्ट सेम का, सेकंड सेम का, लॉ का, किसी भी कोर्स का कोई एग्जाम देना नहीं चाहता है या कोई एग्जाम छूट जाता है, उस परिस्थिति में महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ किसी भी परिस्थिति में दोबारा एग्जाम नहीं लेगा। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। ये तीनों चारों नोटिफिकेशन, सभी विषयों की डेट शीट, सोलह जून का नोटिफिकेशन, दो जुलाई का नोटिफिकेशन, और ये सारे नोटिफिकेशन आपको कहां एक वेबसाइट पर मिलेंगे उसका भी लिंक सारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे। दी गई सूचना को लेकर कोई टीका टिप्पणी हो जरूर सवाल कर दीजिएगा। मिलते हैं एक और वीडियो में पुनः बहुत जल्द, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, सलाम।